Saraswati saree depot ये एक मेन लाइन I P O है। जानते हैं इस कंपनी के बारे में एंड इसके आने वाले I P O के बारे में। कहीं मत जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले जानते हैं इस कंपनी के बारे में। saraswati saree depot ये कंपनी नाइनटीन नाइंटी सिक्स से इस बिजनेस में है। That means आज की डेट में इस कंपनी को इस बिजनेस में ऑलमोस्ट थर्टी इयर्स होने वाले हैं। एंड ये कंपनी साड़ीज की होलसेलर है। एंड इसके अलावा भी ये कंपनी वुमेन से रिलेटेड काफी सारे और भी प्रोडक्ट्स बेचती है। बट जो इस कंपनी की टोटल रेवेन्यू है, more than ninety percent revenue इस कंपनी की वो सिर्फ साड़ीज से आती है। एंड माइंड it, ये कंपनी साड़ीज की होलसेलर है, मैन्युफैक्चरर नहीं है। इसका मतलब ये कंपनी एक जगह से साड़ियां परचेस करती है एंड दूसरी जगह बेच देती है। जहां से ये परचेस करती है उसके लिए इस कंपनी के पास मोर देन नाइन हंड्रेड वेंडर्स हैं, मोर देन नाइन हंड्रेड वीवर्स हैं जो साड़ियां इस कंपनी को बेचते हैं। एंड ये कंपनी उसके बाद इन साड़ीज को मार्केट में बेच देती है। बेसिकली होलसेलर है, बी टू बी बिजनेस पर ऑपरेट करती है। एंड इस कंपनी के I P O paper से पता चलता है दैट सितंबर से नवंबर ये फेस्टिव सीजन होता है एंड मार्च से मई ये वेडिंग सीजन होता है। एंड ये दोनों सीजन कंपनी के लिए बिजनेस वाले सीजन माने जाते हैं। एंड उसके अलावा जो बाकी छह महीने बचते हैं वो इस कंपनी के लिए ऑफ सीजन होता है। एंड जो इस कंपनी का बिजनेस सीजन है वहां से इस कंपनी की अप्रोक्सीमेटली सिक्सटी थ्री परसेंट revenue आती है। एंड जो ऑफ सीजन है वहां से इस कंपनी की I mean बाकी के छह महीनों में इस कंपनी के टोटल रेवेन्यू का अप्रोक्सीमेटली थर्टी सेवन परसेंट आता है। कोल्हापुर, उल्हासनगर में इस कंपनी के दो शोरूम है जहां से ये कंपनी सेल्स करती है। कोल्हापुर वाले शोरूम से इस कंपनी की टोटल रेवेन्यू का अप्रोक्सीमेटली अठासी परसेंट आता है एंड उल्हासनगर वाले शोरूम से इस कंपनी के टोटल रेवेन्यू का अप्रोक्सीमेटली बारह परसेंट आता है। एंड जैसा कि मैंने पहले भी बताया था दैट ये कंपनी साड़ीज की एक होलसेलर है। I mean ये कंपनी अपने प्रोडक्ट्स को थोक में बेचती है। एंड यही रीजन है दैट इस कंपनी की ऑन एन एवरेज जो रेवेन्यू है पर कस्टमर से ये four point six three lakh rupees की है। ये काफी ज्यादा है। अब सी जो ये साड़ियों का बिजनेस होता है, जो ये क्लोथिंग का बिजनेस होता है, यहाँ पर आपको बहुत सारे पैसे चाहिए होते हैं वर्किंग कैपिटल की फॉर्म में, because आपको सामान रखना पड़ता है तभी तो आप उस सामान को बेच पाते हो। एंड उस सामान को रखने के लिए आपको बहुत सारे पैसे चाहिए, इसको हम बोलते हैं वर्किंग कैपिटल चाहिए। एंड जिसके लिए ये कंपनी अपना I P O लेकर आ रही है। I P O के पर्पज से इस कंपनी ने अपने आप को six hundred thirty three crore rupees के आसपास की वैल्यूएशन दी है। सो, हमने इस कंपनी के बारे में जान लिया, कंपनी का बिजनेस मॉडल भी जान लिया। अब देखते हैं दैट इस कंपनी के जो फाइनेंशियल्स हैं वो इस कंपनी के बारे में क्या बताते हैं। सबसे पहले एसेट बेस देखते हैं। तो मार्च दो हज़ार बाईस में इस कंपनी का टोटल एसेट बेस है एक सौ सत्तर करोड़ रुपीस का। अगले साल ये बढ़कर एक सौ नवासी करोड़ रुपीस पर पहुंच गया है। एंड मार्च दो हज़ार चौबीस में इस कंपनी का टोटल एसेट बेस ये दो सौ छह करोड़ रुपीस के आसपास है। रेवेन्यू इस कंपनी की मार्च दो हज़ार बाईस में थी पाँच सौ पचास करोड़ रुपीस की, अगले साल ये बढ़कर छह सौ चार करोड़ रुपीस पर पहुंच गई है। एंड मार्च दो हज़ार चौबीस में इस कंपनी की रेवेन्यू छह सौ तेरह करोड़ रुपीस पर पहुंची है। ये बहुत ही छोटा जंप है, ये बहुत ही कम ग्रोथ है। एंड एक ऐसे टाइम में इस कंपनी की ये ग्रोथ है जब वो कंपनी अपना I P O लेकर आ रही है। Now look at the profit. I mean March दो हज़ार बाईस में इस कंपनी का टोटल प्रॉफिट था सिर्फ बारह करोड़ रुपए का। अगले साल ये तेईस करोड़ रुपए का हो गया है एंड मार्च दो हज़ार चौबीस में इस कंपनी का प्रॉफिट ये अप्रोक्सीमेटली तीस करोड़ रुपीस का हो गया है। तो अब अगर हम इस कंपनी के मार्जिन्स देखें तो ये company approximately six point seven three percent के एबिटा मार्जिन्स पर ऑपरेट कर रही है, अप्रोक्सीमेटली फाइव परसेंट के पैट मार्जिन्स पर ऑपरेट कर रही है, उनसठ परसेंट की इस कंपनी की रिटर्न ऑन इक्विटी है एंड अप्रोक्सीमेटली पैंसठ परसेंट इस कंपनी के रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है। तो basically EBITDA margins and PAT margins थोड़े से कम है, but return on equity and return on capital employed ये एक किस्म से काफी अच्छी है। एंड आज की डेट में इस कंपनी के बुक्स में more than forty three crore rupees की बोरोइंग है। एंड अगर हम इस कंपनी का ऑपरेटिंग कैश रियलाइजेशन देखें तो ये थोड़ा सा कंसर्निंग है, because पहले ये नेगेटिव था। I mean March दो हज़ार बाईस में इस कंपनी का ऑपरेटिंग कैश रियलाइजेशन ये इकतालीस करोड़ रुपीस का नेगेटिव था। अगले साल ये पॉजिटिव हो गया था पैंतीस करोड़ रुपीस का, बट मार्च दो हज़ार चौबीस में ये फिर से नेगेटिव हो गया है आठ करोड़ रुपए का। I mean इस कंपनी का ऑपरेटिंग कैश रियलाइजेशन ये नेगेटिव है। That means business को रन करने के लिए जो आपको ब्लड चाहिए ये कंपनी ठीक से जनरेट नहीं कर पा रही है एंड बॉटम पर प्ले कर रही है एट the moment. And ये कहीं ना कहीं से इंडिकेट करता है that company की रेवेन्यू तो बढ़ी, ज्यादा नहीं बढ़ी, एंड वो भी I P O वाले ईयर में। एंड कंपनी का जो ऑपरेटिंग कैश रियलाइजेशन है वो नेगेटिव है। That means company ने एफर्ट्स तो डाले हैं अपनी रेवेन्यू को बढ़ा चढ़ाकर दिखाने के, बट वो पकड़े गए हैं। अब कंपनी अपना I P O लेकर आ रही है। कंपनी का टोटल I P O size है एक सौ साठ पॉइंट ज़ीरो एक करोड़ रुपीस का। इसमें से एक सौ चार करोड़ रुपीस का फ्रेश इशू है, बाकी ऑफर फॉर सेल है। एक सौ बावन रुपीस से एक सौ साठ रुपीस का प्राइस बैंड है, नब्बे शेयर्स का लॉट साइज है। इस हिसाब से जो आपकी मिनिमम इन्वेस्टमेंट होगी ये होगी चौदह हज़ार चार सौ रुपीस की। बारह अगस्त को I P O open होगा, चौदह अगस्त को I P O close हो जाएगा एंड बीस अगस्त को इस कंपनी की बोथ B S E and N S E में लिस्टिंग होगी। एंड मान के चलो इस I P O के थ्रू जो भी पैसे इस कंपनी को मिलेंगे उन पैसों का यूज करके ये कंपनी डेट्स को तो बिल्कुल भी रीपे नहीं करेगी, बल्कि उन पैसों का ये कंपनी यूज करेगी अपनी वर्किंग कैपिटल को मैनेज करने के लिए, जिससे इंटरेस्ट एक्सपेंस कम होंगे, प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ेगी, वेल्थ बढ़ेगी। सो, फिर क्वेश्चन आता है क्या आपको इस कंपनी के I P O को सब्सक्राइब कर लेना चाहिए या फिर आपको अवॉइड करना चाहिए। सी, जिस सेक्टर में ये कंपनी ऑपरेट करती है, बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां, काफी अच्छी कंपनियां जो बेटर मार्जिन पर ऑपरेट करती हैं ऑलरेडी अवेलेबल हैं। एंड ये कंपनी एक किस्म से एक बी टू बी प्लेयर है, तो जो बी टू बी प्लेयर होते हैं इस पर्टिकुलर सेगमेंट के उतने ज्यादा सक्सेसफुल वो नहीं होते, रिटेलर्स ज्यादातर पैसे कमाते हैं। एंड यही रीजन है दैट इस तरह की जो कंपनियां होती हैं उनमें इतनी ग्रोथ हमें देखने को नहीं मिलती। एंड अगेन अगर किसी कंपनी में आपको ग्रोथ देखने को नहीं मिल रही है that means आपकी इन्वेस्टमेंट पर रिटर्न आने के चांसेस थोड़े से कम है। मैं इस I P O को अप्लाई नहीं करने वाला। आपको क्या करना है क्या नहीं करना अपना डिसीजन सोच समझ कर लें एंड इन्वेस्टमेंट एडवाइजर से कंसल्ट करने के बाद लें। हाँ, आप इस वीडियो को देखकर थोड़ा बहुत अपनी नॉलेज इंप्रूव कर सकते हो to analyse a company, but अपना डिसीजन इस वीडियो को देखकर बिल्कुल भी नहीं लेना है। हाँ, अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.